फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे famous metaphysical poet John Donne की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है at the round earth's imagined corners blow. ये जो पोएम है ये उनकी फेमस होली सोनेट 7 के नाम से भी जानी जाती है। पोएम एक Petrarchan sonnet है, यानी 14 लाइंस की ये पोएम है और एक ऑक्टेव और sestet में इसकी लाइंस को बांटा गया है। साथ ही बात करें अगर पोएम की राइमिंग स्कीम की तो वो है A B B A, A B B A, C D C D E E। अब जैसा कि इस पोएम की टाइटल से ही पता चलता है, चूँकि ये एक होली सोनेट है तो ये एक रिलीजियस पोएम है और इसकी थीम भी बहुत हद तक रिलीजन से जुड़ी हुई है। इसकी थीम है डेथ और साथ ही डेथ के बाद जो डूम्स डे आता है, यानी जब मरने के बाद हम पहली बार भगवान के सामने जाते हैं और जहां हमारी पूरी ज़िंदगी जो है वो काउंट की जाती है कि क्या हमने अच्छे काम किए, क्या गलत काम किए, उन सभी का जहां रिपोर्ट तैयार होता है, उन सारी चीज़ों को यहाँ डिस्कस किया गया है। ये जो पोएट हैं ये चाहते हैं कि वो डूम्स डे आए, बता रहे हैं कि वो डूम्स डे आएगा, लेकिन खुद उस दिन से डर रहे हैं और इसका कारण क्या है वो खुद इस पोएम में समझाते भी हैं। फ्रेंड्स, अब अगर बात करें पोएट की तो John Donne एक फेमस इंग्लिश मेटाफिजिकल पोएट थे। उनका जन्म हुआ था 22 जनवरी 1572 में और उनकी डेथ हुई थी 31 मार्च 1631 में। वो अपनी sonnets, love poem, religious poem, elegies और सॉन्ग्स के लिए काफ़ी फेमस हैं और उनकी फेमस वर्क्स में death be not proud, valediction, a forbidden morning, the flea, the good morrow, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। At the round earth's imagined corners. Friends, जैसा कि हम जानते हैं हमारी ये जो धरती है ये राउंड शेप की है, लेकिन पहले ये माना जाता था कि ये जो अर्थ है ये राउंड शेप की नहीं है बल्कि एक स्क्वायर शेप की है, क्यूब के शेप की है और इसमें कुछ कॉर्नर्स भी हैं। तो वो जो कॉर्नर्स इमेजिन किए जा रहे थे वो नॉर्थ, वेस्ट, साउथ और ईस्ट इस तरह से डायरेक्शंस में बांटे गए थे। और यहाँ पर ये जो पोएट हैं ये उन्हीं कॉर्नर्स की बात कर रहे हैं कि अर्थ के वो जो इमेजिनरी कॉर्नर्स थे वहाँ पर blow your trumpets angels and arise arise from death. वहाँ पर जो एंजल्स हैं, जो देवदूत हैं, वो क्या करेंगे, अपने ट्रम्पेट्स बजाएंगे।
जब भी किसी युद्ध की शुरुआत होती है या कोई नई चीज़ की शुरुआत होती है तो अक्सर ट्रम्पेट का साउंड सुनाई देता है। तो यहाँ पर भी एक नई शुरुआत है और वो शुरुआत किसकी है? तो अराइज फ्रॉम डेथ, यानी मरने के बाद जो दोबारा से जन्म होता है, जो लोग उठ खड़े होते हैं, उसकी बात हो रही है। और ऐसा कब होता है? तो जब हमारा डूम्सडे आता है, जब भगवान के सामने हमें जाना होता है, बस उसी दिन की यहाँ पर बात हो रही है। You numberless infinities of soul and to your scattered bodies go. अब अराइज करके क्या करना है, जितने भी नंबरलेस सोल्स हैं, जिन्हें काउंट भी नहीं किया जा सकता, इतने सारे सोल्स हैं, इतने सारे डेड पीपल हैं, वो क्या करेंगे? अपनी बॉडीज़ के पास जाएंगे। वो बॉडीज़ जो स्कैटर्ड है, हर जगह बिखरी हुई है। यानी पोइट जितने भी मरे हुए लोग हैं उनसे कह रहे हैं कि आप सभी उठिए, जागिए और अपनी मरे हुए शरीर के पास जाइए। और ऐसा करने के लिए आपको कौन कहेंगे? तो वो जो एंजल्स, जो देवदूत हैं, जो दिन की शुरुआत के लिए ये ट्रम्पेट्स बजा रहे हैं। All whom the flood did and fire shall overthrow. वो सभी लोग जिन्हें फ्लड ने मारा या जिन्हें फायर ने ओवरथ्रो किया, फायर ने बर्बाद किया, उनकी जान ली, चाहे वो बाढ़ से मरे हों या आग में जल कर मरे हों। All whom war, dearth, age, agues, tyrannies, despair, law, chance hath slain. और वो सारे लोग जिनकी मृत्यु कैसे हुई है, तो चाहे वो वॉर से मरे हों, जंग में, या डर्थ में, किसी तरह की अकाली में, एज से, बहुत ज़्यादा उम्र होने से, एग्यूज से यानी एक तरह की बुखार वाली जो बीमारी होती है, टायरनी से, दूसरों की क्रुएलिटी से, डिस्पेयर निराशा, लॉ यानी जो जस्टिस होती है उसके कारण, या चांस उनकी किस्मत के कारण, उनके मरने का कोई भी तरीका रहा होगा, लेकिन अब उन्हें अपने शरीर के पास जाना है और उन्हें भगवान के सामने जाना है। And you whose eyes shall behold God and never taste death's woe. और इन सभी लोगों के बीच में कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनकी आंखें हमेशा कहाँ थी? तो भगवान के ऊपर थी। उन्होंने कभी कुछ गलत नहीं किया, कुछ बुरा नहीं किया, और इसलिए उन्होंने कभी डेथ्स वो फील नहीं किया। यानी मरने से जो परेशानियां होती हैं, जो दुख दर्द होती हैं, वो उन्होंने कभी फील नहीं किया। और ऐसा किनके साथ हुआ? तो जो होली मैन थे, जो सेंट्स थे, जिन्होंने डेथ को एक प्रॉब्लम की तरह नहीं देखा बल्कि डेथ को एक्सेप्ट किया। यहाँ उन सभी लोगों की बात हो रही है, चाहे आपकी डेथ कैसे भी हुई हो, आज डूम्सडे है और आप सभी को भगवान के सामने जाना है, गॉड के सामने जाना है। अब अभी तक की लाइंस में ये जो पोएट हैं ये बता रहे हैं कि डूम्सडे आ चुका है, अब हमें गॉड के सामने जाना है। लेकिन अब यहाँ इस 9th line में एक टर्न ऑफ इवेंट्स होता है। यहाँ पोएट कह रहे हैं कि मैं नहीं चाहता हूँ ये दिन आए। पहले भले सभी लोगों से कह रहे थे कि ये दिन आ चुका है, चलो जाग उठो, लेकिन अब कह रहे हैं कि ऐसा दिन ना आए।
But let them sleep Lord and me mourn a space. यानी प्लीज़ भगवान उन सभी को सोने दीजिए, उनकी जो आत्माएं हैं उन्हें मत जगाइए, उन्हें अपने सामने मत बुलाइए, और मुझे क्या करने दीजिए, मोर्न करने दीजिए, यानी अपने दुखों पर आंसू बहाने दीजिए और थोड़ा स्पेस दीजिए कि मैं ऐसा कर सकूं। यानी मैंने भी तो कुछ गलत किया है, क्या मुझे उसके लिए दुखी होने का, मुझे उसका पछतावा करने का समय मिलना चाहिए। For if above all these my sins abound, क्योंकि इन सब कुछ के ऊपर मेरे अपने खुद के सिंस हैं, मेरे अपने पाप हैं जो मैंने किए हैं और मैंने अभी तक उनका पछतावा नहीं किया है, तो मैं आपके सामने कैसे जाऊंगा, इसलिए पहले मुझे थोड़ा समय दीजिए। 'Tis late to ask abundance of thy grave. मैं जानता हूँ कि देर हो चुकी है कि मैं आपसे समय मांगूँ, आपसे कहूँ कि आप तो बहुत अच्छे हैं, मुझे थोड़ा समय दे दीजिए। मैं जानता हूँ इसके लिए देर हो चुकी है कि मैं अपने पाप को भी भूल सकूँ, उनका पछतावा कर सकूँ। When we are there, और ये सब कब होगा, जब मैं आपके सामने आऊँगा। मुझे लग रहा है जब तक मैं आपके सामने आऊँगा बहुत देर हो चुकी होगी और मैं अपने पापों को मिटा नहीं पाऊँगा, तो इसलिए अभी हमें मत बुलाइए। Here on this lowly ground teach me how to repent. और इसीलिए मुझे इस लोली ग्राउंड, यानी ये जो धरती है, ये जो अर्थ पर जब तक मैं हूँ, यहीं पर मुझे बता दीजिए कि मैं रिपेंट कैसे करूँ, मैं अपनी गलतियों का पछतावा कैसे करूँ, उनके लिए जो गिल्ट मुझे फील करनी चाहिए वो मैं कैसे फील करूँ। For that's as good as if thou hadst sealed my pardon with thy blood. क्योंकि ये उतना ही सही रहेगा, उतना ही अच्छा रहेगा मानो आपने मेरी जो पार्डन है, जो मेरी सॉरी है, मेरी गलती है, उन सभी को माफ़ कर दिया खुद अपने ही खून से। यानी आपने मुझे एक्सेप्ट कर लिया, आपने मुझे अपने में ले लिया, अपने में शामिल कर लिया। तो ऐसा करने से पहले, आपके सामने जाने से पहले मुझे इस धरती पर ही सिखा दीजिए कि कैसे अपनी जो प्रॉब्लम्स हैं, अपनी जो गलतियां हैं, उनको मैं मिटा सकूं, उनका पछतावा कर सकूं। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। पोएम में बेसिकली पोएट हमें ये बता रहे हैं कि हमने सभी ने कुछ सिंस किए हैं जिनका जवाब हमें मरने के बाद गॉड को देना होगा। अब हमें डिसाइड ये करना है कि क्या हम गॉड के सामने ऐसे सीधे जाएंगे या हम अर्थ पर अपने उन सिंस को दूर करेंगे, उनका पछतावा करेंगे और भगवान के सामने, गॉड के सामने एक अच्छी रिकॉर्ड के साथ जाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये थी John Donne की poem at the round earth's imagined corners blow. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।